इस कहानी के लेखक हैं धिरज कुमार राम किसन सालूं के रात का समय था एक बस रास्ते से गुजर रही थी बस के पैसेंजर्स नीन में थे ड्राइवर जैसे तैसे नीन रोकते हुए बस चला रहा था लेकिन बस की स्पीड फास्ट थी तबी बस ड्राइवर ने देखा कि एक कार दो रास्ते की किनारे बाहीं तरफ खड़ी है और बचे हुए रास्ते से बस तेजी से नहीं गुजर सकती थी ड्राइवर को गुस्सा आया क्योंकि उसे बस के स्पीड कम करनी पड़ी और अगले स्टॉप पर पहुँचने के लिए बस को देई होने लगी थी बस उस कार के पास से गुजर रही थी ड्राइवर को लग रहा था कि वो चला कर कार ड्राइवर को गाली दे क्योंकि उसने कार किनारे से थोड़ी दोर रास्ते पर लगाई थी लेकिन फिर भी जोर से हौन मार कर मनी मन गाली देते हुए ड्राइवर बस आगे ले आया ड्राइवर तेजी से बस चलाने लगा कुछ आदे घंटे बाद बस जंगल के रास्ते तक पहुँची तब ही ड्राइवर ने देखा कि एक आदमी रास्ते के बीचों बीच से भाग रहा है उसकी पीट पर एक बैग थी ड्राइवर जोर जोर से हौन माहने लगा ताकि वो आदमी रास्ते के बाजू हट जाए लेकिन हौन की आवाज सुनब रोक गया और पलटकर बस को रोकने के लिए चिलाते हुए दोनों हाथ उठा कर हिलाने लगा ड्राइवर को लगा कि वो आदमी मुसीबत में होगा इसलिए उसने बस रोक दी बस रोकते ही कंड़क्टर ने बस का दरवाजा खोल दिया वो आदमी हापते हुए बस में चड़ गया और चिलाते हुए बोला जल्दी बस बगाओ बगाओ वरना वो आ जाएगी बस रुकने के कारण और उस आदमी के चिलाने के कारण पैसेंजर्स नेन से जाग गए ड्राइवर उस आदमी के तरफ मुड़कर देख रहा था तभी वो आदमी फिर से चिलाया अरे भगाओ वरना वो सब लोगों को मार डालेगी यह सुन ड्राइवर के साथ साथ बस के सभी लोग घवरा गये और बस ड्राइवर ने वहां से बस भगाई क्या हुआ भाई साथ आप इतने डरे हुए क्यूं हो और आप किस के बारे में बात कर रहे हैं कौन आईगी उस आदमी ने अपने पीट से बैग निकाल कर नीचे उसके पैर के पास रखी और कंड़क्टर के बगल में बैठ गया वो पसीने से लगपद हो गया था उसका शेट पटा हुआ था और उसके शेरीर पर कुछ जखमे भी थे जिसमें से खून बह रहा था पैसिंजर्स उसे घूर रहे थे कुछ लोग घवरावी गये थे कि ये आदमी आखिर है कौन अब कौन हो भाई और ऐसे क्यों भाग रहे हो और किससे भाग रहे हो वैसे उस आदमी ने बताना शुरू कर दिया मैं मैं सत्या हूँ मैं पीछे बाले कलहरी गाओं की रेलवे स्टेशन पर चौकिदार का काम करता हूँ मेरा कुछ पाँच-छे दिन पहले कलहरी रेलवे स्टेशन पर ड्यूटी लगा था वैसे गाओं छोटा होने के कारण स्टेशन भी छोटा था वहां के वल एक ही प्लैटफॉम था वहां के लोग रेलवे का कुछ बहुत कम ही इस्तमाल करते थे क्योंकि एक ट्रेन रात में दो बज़े आती है जो सीधे सोलापूर से होकर कन्या कुमारी की तरफ जाती है और फिर वही ट्रेन दूसरे दिन सुबह चार बज़े वापस मुंबई की तरफ जाती है दिन में बस दस बारो और कभी कभी तो दो चार और कभी कभी तो रेलबे स्टेशन पर कोई पैसंजर आता भी नहीं है मैं वहाँ जाकर बहुत खुश था क्योंकि पारकिंग में कभी कभार गाड़िया रुकती थी उसके बाद तो मैं प्लाटफॉर्म के एक बेंच पर जाकर सोता था पहले एक दो दिन तो सब कुछ नॉर्मल रहा लेकिन तीसरे दिन हमावस की रात आई मुझे घर से मावर बीवी का फोन आया कि आज के दिन रात में ठेक से ड्यूटी करे और भगवान का नाम लेते हुए ड्यूटी करे और अंधेरे से दूर ही रहे मैंने हाव भरी उस रात पूरा स्टेशन खाली था मुझे हर रोज की तरह उस रोज भी कोई काम नहीं था टिकट काउंटर पर बैठा सुरेश मोबाइल में घुसा पड़ा था पैसेंजर्स नहीं आते इसलिए स्टेशन पर कोई कैंटीन या ठेके वाला भी नहीं था मैं प्लाटफॉर्म के बेंच पर बैठा जबकी ले रहा था तभी मेरे पीछे से एक छोटा बच्चा चिलाते हुए आया बचाओ काका बचाओ उसके चिलाने से मैं डर कर जाग गया मैंने आके खोली और मुड़कर देखा वो आठ नो साल का बच्चा मेरे पास ही आ रहा था कि तभी मुझे वो देख जोर से चिलाया मुझे चोड़ दो और वहां से टंकी के तरफ भाग गया मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरे क्या हो रहा है वो चोटा बच्चा कौन था और किस से बचाओ बोल रहा था और मुझे देख वो घवरा कर क्यों भागा वो बच्चा भाग कर टंकी की पीछे चिप गया मैं चोकन ना हो गया और अपने हाथ में लाठी उठा कर वो बच्चा जिस तरफ से आया था वो इस तरफ देखा लेकिन वहाँ से कोई भी नहीं आया कुछ देर उसी जगा पर ढहरा रहा वो बच्चा उस तंकी की पीछे चुपकर जोर जोर से रो रहा था मुझे उसकी चिंता सताने लगी इसलिए मैं तंकी के पास चला गया तंकी के पीछे अंधेरे में वो छुपा हुआ था मैंने टौर्च चालू की और अंधेरे में टौर्च की रोश्णी में उस बच्चे को देखा और मेरी रॉंटी खड़े हो गए क्योंकि वहाँ पर वो छोटा बच्चा तडपते हुए पड़ा था उसकी गर्दन किसी ने काट दी थी और उसका सर उसके कंधे पर गिरा पड़ा था वो हाथ पाउं हिलाते हुए तडप रहा था मैं डर गया और इधर धर उस बच्चे पर हमला करने वाले को दोने लगा और फिर वहाँ से पीछे हटते हुए टिकट काउंटर की तरह भागा सुरेश, सुरेश मैं सुरेश के पास जाकर आपते हुए बोला क्या हुआ? वहाँ पर, वहाँ पर टंकी के पीछे किसे ने छोटे बच्चे को गला काट कर माह डाला क्या? हाँ, माह कसम, रुक बाहर आता हूँ सुरेश ने कहा और वो टिकट काउंटर वाले रूम से बाहर आ गया मैं उसे टंकी के पास तक ले गया मेरे उसके पीछे जाकर उस बच्चे को देखने की हिम्मत नहीं हो रही थी इसलिए, मैंने सुरेश को अकेले वहाँ जाने के लिए कहा सुरेश घवराते हुए टंकी के पीछे गया कुछी वक्त में वो टंकी के पीछे से बाहर आया और बोला कहा है बच्चा? वही तो है, टंकी के पीछे खोन से लटपत पड़ा उसकी गरदन कट चुकी है और उसके कंदे पर पड़ी है यहां कुछ भी नहीं है आओ, खुद आके देख लो मैंने वहां जाकर देखा और मेरी आँखे फटी की फटी रह गई क्योंकि वहां कोई भी बच्चा नहीं था ना ही वहां कहीं खोन की एक बूंद भी थी वह देख में हक्का बक्का रहे गया अभी तो यही तलब रहा था अब कहां चला गया तेरा कोई वहम होगा जा, किसी बेंच पर जाकर लेट जा उसके दूसरे दिन रात में मैं रोज की तरह प्लैटफॉर्म पर टहल रहा था अज प्लैटफॉर्म पर दो-तिन पैसेंजर सामान के साथ दिखाई दे रहे थे मैं प्लैटफॉर्म पर खड़ा था तभी एक आदमी मेरे पास भागते हुए आया और बोला बाई साब, उस बेंच पर लेटा एक आदमी जोर-जोर से रो रहा है उसने चादर ओड रखी है ना जाने उसे क्या हो रहा है यह सुन मुझे लगा कि शायद कोई गंभिर मामला है इसलिए मैं भागते हुए उस आदमी के साथ बेंच के पास पहुंचा जिस पर दूसरा आदमी चादर ओड़े सोया था और वो रो रहा था उसकी आजाद से वो कोई बुढ़ा आदमी लग रहा था ओ चाचा क्या हुआ क्यों रो रहे हो मैंने पोछा मेरी आजाद सुनों वो जोर से जीखा मुझे छोड़ दो क्या हुआ अब रो क्यो रहे हो मैंने पोछा लेकिन वो किवल एक ही बात दोरा आ रहा था मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो उसके ऐसे बरताऊ से मैं थोड़ा गवरा गया था बाई साब, आप चादर खींच के देखो तब ही पता चले हा कि आखिर इसके साथ क्या हो रहा है मेरे पास खड़े हुस आदमी ने मुझे कहा और फिर मैंने बेंच पर लेटे शक्स की ओड़ी हुई चादर खींची और मेरी आखे फटी की फटी रह गई मेरी रॉंक्ते खड़े हो गए क्योंकि बेंच पर एक बुढ़े आदमी का सरकटा शरीर था और बेंच पर खून फैला हुआ था वो सरकटा शरीर कटे हुए गले से चिलाया उसमें से कुछ खून की पिछकारिया उड़ी और फिर वो बेंच से उठकर गुल्टे पैर दूर अंधेरे में बाग गया यह देख मैंने अपनी पेंट में ही पिशाप कर दी डरके मरें मेरे पसी ने छूट गए मैंने अभी अभी एक सर कटे हुए भूत को देखा था जोल्टे पाउं अंधेरे में भाग गया था कुछ देर आँखे फाल कर देखने के बाद मैं अचानक से चिलाया भूत और मैं सीधा भागते हुए सुरेश के पास पहुचा भूत मैं काउंटर पर खड़ा सुरेश के कहने लगा क्या हुआ कहा है भूत उसने मुझ से पूछा मैंने उस बेंच की तरफ उंगली करते हुए कहा उस तरफ उस तरफ वो सर कटा था वो उल्टे पैर अंधेरे में भाग गया बेंच पर पुरा खून पहला हुआ है क्या रुक अभी बाहर आता हूँ और देखता हूँ और वो टिकट काउंटर रूम से बाहर आया और मैं उससे बेंच की पास ले गया और एक बार फिर मैं चौँक गया क्योंकि अभी उस बेंच पर खून नहीं था कहा है खून यही था यही था पता नहीं कहा चला गया अचानक क्या लगा रखा है मुझे लगता है तुम्हें आराम की जरूरत है मैं सच कह रहा हूँ यार मुझे पर यकिन नहीं है तो एक आदमी था मेरे साथ मैंने उसे कहा और फिर पलटकर मैं प्लैटफॉर्म पर उस आदमी को ढूणने लगा जो मुझे उस बेंच के पास लेकर गया था वो दूर प्लैटफॉर्म पर बैठे नीचे पैर छोड़कर आराम से बैठा था मैं सुरेश को उसके पास ले गया भाई साब आप इनको बताईए आप जिस रोते हुए आदमी के पास मुझे ले गया थे वो भूत था या नहीं मैंने आपके कहने पर ही ओड़ी हुई चादर खींजी थी ना और फिर वो सरकटा भूत अंधेरे में भाग गया था ना मैंने उस आदमी से कहा तब वो आदमी मेरी तरफ ही देखने लगा अरे बताओ ना इनको क्यों चुपो मैंने उस आदमी से पूचा तब ही हमारे पास एक आदमी आया और बोला भाई साब ये बोल और सुन नहीं सकते ये सुन तुम मेरे होश ही उड़ गए क्या ये आप क्या कह रहे हैं ये भाई साब अभी कुछ दिर पहले मेरे पास आये थे और इन्होंने खुद अपने मूँ से मुझे उस रोते हुए शक्स के बारे में बताया था मेरी आखों के सामने वो दूसरा आदमी मुझे पर चिलाते हुए बोला तभी सूरिश ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और बोला यहां से चल और फिर वो मुझे टिकर्ट काउंटर रूम में ले गया उसने मुझे कुरसी पर बठाया और पानी पिलाया देख भाई मुझे पता नहीं तुम्हारे साथ क्या हो रहा है लेकिन लगता है तुम्हारी नींद पूरी नहीं हुई है तुम अपने कमरे में जाकर सो जाओ मैं खुद हैरान हो गया था कि वो आदमी एक दम से मुड़कर क्यों गया वो खुद मेरे पास आया था और मुझे उस रोते हुए आदमे के पास ले गया था उसना ही मुझे चादर खीचने के लिए कहा था और फिर मुझे सरकटा भूत दिखा था और फिर अचानक से वो बहरा और गूंगा कैसे हो गया मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये मेरे सौत क्या हो रहा है मैं वहाँ से उठकर मेरे रूम में सोने चला गया दूसरे दिन सुबह मैंने ये हादसा मेरे माँ को बताया तो मेरी माँ ने कहा कि शायद वो रेलबी स्टेशन भूतिया हो और वहाँ कुछ आत्माय भटकती हो वो मेरी चिंता करने लगी और जॉब छोड़ने के लिए कहने लगी लेकिन बड़ी मुश्किल से मुझे वो जॉब मिली थी मैं उसे छोड़ने ही सकता था हमारा इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करे और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब करना भूलना मैं